जो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कच्चा बादाम सोंग्स की जिसको देखो वो इस सोंग्स पर डांस करने लग जाता है हर व्यक्ति की जुबान पर एक ही गाना है वो है कच्चा बादाम जिसको देखो वो इंस्टा, यूटूब, फेस्बुक, हर कोई एप पर रिल्स बना रहा है तो चलिए जानते हैं इस गाने के बारे में ये गाना किसने गाया, इसका सिंगर कोन है तो आपको बता दे कि इसका सिंगर कोई नई बलकी एक गरीब मुंग फली बेंचने वाला व्यक्ति है चलिए जानते हैं उस व्यक्ति के बारे में इस गरीब व्यक्ति का नाम भूबन बादाईकर है भुबन बादाईकर ने सडकों पर मुंग फली बेतने के लिए कई सालों पेले यह गाना बनाया था कच्चा बादाम गाना इस गाने पर आज 3 लाग से ज़्यादा रिल्स बन चुकी है सोशल मीडियो पर इन दिनों कच्चा बादाम गाना जमका ट्रेंड हो रहा है बंगली भासा में बने इस गाने की रिलिक्स बहले ही लोगों की समस्य परे है लेकिन यह गाना पूरे देश के जहन में बस चुका है इस गाने को किसी नामी सिंगर या कंपोजर ने नहीं बलकी सडकों पर मूंग फली बेतने वाले एक आम इंसान ने बनाया है आईए जानते हैं क्या है भूबन बादायकर की असली कहानी भूबन बादायकर पक्षिम मंगाल के कुराल जूरी गाउं के रहने वाले एक गरिप सक्से पेट पालने के लिए भूबन गाउं की सडकों पर मूंग फली बेतने का काम करते हैं साइकिल पर जोला रकन भूबन सडकों में सुरीली अंदाज में मूंग फली बेतते हैं इसे क्रेटिव अंदाज से बेतने के लिए भूबन ने कच्चा बादाम गाना तेयार किया था कच्चा बादाम गाना असल में मूंग फली पर बना है बंगली भासा में मुंग फली को कच्चा बादाम केते हैं पक्चिम बंगाल के छोटे से गाउं में रहने वाले भुबन बंगली भासा के लवा कोई भासा की समझ से परे है गाउं में एक जोपड़ी में रहने वाले भुबन के घर में एक पतनी, दो बेटे, एक बेटी को मिला कर कुल पांच लोगे जिनके जुम्मेदारी वो खुद उठाते हैं रोजाना 3-4 किलो मुंफली बेटने के बावजूद भुबन मेहज 200-500 रूपया जमा कर पाते हैं पोपुलर्टी मिलने के बाद भुबन ने बताये कि उन्होंने सडकों पर लोगों को आकरसित करने के लिए 10 साल पेले कच्चा बादाम गाना बनाया था वो चाते हैं सरकार उनके परिवार को आर्थिक मदद दे जिससे उनका गुजरा हो सके गाना वाइरल होने के बाद भुबन की बिक्री बढ़ चुकिये चुनाओ के दोरान उन्हें केमपेन का हिस्सा भी बनाया गया सोसल मीडिया पर कच्चा बादाम वीडियो वाइरल होने के बाद एक रेपर रोन इने कमपोज किया था इस रिकमपोज हुए गाने को यूटूब पर 30 मिलियन से ज़्यादा व्यूज और 1.2 मिलियन लाइक्स मिल चुके हैं तो दोस्तो केसी लगी भूहम की कहानी अगर वीडियो आपको पसंद आ है तो वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब करना न भूले